पवीत्र शास्त्र में से गुजरते हुए बाइबल की प्रत्तिक पुस्तक में से आज के लिए एक संदेश लेखक, जैक, पुनन, पवीत्र शास्त्र के सभी उद्धरण अन्यथा दर्शाय न जाने पर लौकमेन फाउंडेशन द्वारा प्रकाशित न्यू अमेरिकन स्टैंडर बाइबल के निम्न संस्करणों में से लिए गये है दुरुपयोग रोकने के लिए इस पुस्तक के सर्वाधिकार सुरक्षित रखे गये है लेखक या प्रकाशक की लिखित अनुमति बिना इस पुस्तक की कोई भी प्रतिलिपी का प्रकाशन या अनुवाद वर्जित है पवित्र शास्त्र में से गुजरते हुए विशे वस्तु परमेश्वर ने हमें बाइबल क्यो दी है परमेश्वर के वचन का अध्यन करने से पहले हमारे लिए ये समझना जरूरी है कि परमेश्वर ने हमें अपना वचन क्यो दिया है ये हो सकता है कि हम बाइबल को गलत कार्णों से पढ़ रहे हो और मेरा मानना है कि बहुत से मसीही यही करते है हमें पवित्र शास्त्र का अध्ययन उसी उद्देश से करना चाहिए जिस उद्देश से परमेश्वर ने इसे दिया है जब पूरी बाइबल में से गुजरते हुए मैं इस अध्यान को तयार करने का विचार कर रहा था और जब मैं परमेश्वर के रिधे में जाकने की कोशिश कर रहा था तो जो पद मेरे मन में आया वो था परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना इकलोता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न हो परन्तु अनन्त जीवन पाए युहन्ना 3.16 हमें पवित्र शास्त्र देने के पीछे परमेश्वर का प्राथमिक उद्देश ये था कि सभी लोग ये जाने कि वो उनसे इतना ज्यादा प्रेम करता है कि उसने अपने बेटे को भीजा जिससे कि वो उन्हें पाप के शिकन जेसे बचाए और अपने साथ एक संगती में ले आए परमेश्वर के रिदे में ये बड़ी अभीलाशा है कि पाप किसी को भी इस तरह नाश न करने पाए कि उसका अनंद विनाश हो जाए परमेश्वर के वचन का अध्यान करते हुए हम इस बात को अपने मन में रखे अगर वचन में ऐसी बाते हैं जो हम पूरी तरह समझ नहीं पाते तब भी हम यही प्रार्थ ना करे प्रभू हमें चाहे तेरे वचन की सभी बातों के अर्थ समझ में न आए तो भी हम तेरे रिदे की बात को समझ ना चाहते हैं पवित्र शास्त्र का अध्यन करते हुए हमें ये प्रार्थ ना करनी चाहिए कि हमें वो बात समझ में आ सके जो परमेश्वर के रिदे में है अपने अध्यन के दोरान हम मामूली बातों की व्याख्याओं में इतना ज्यादा खो सकते है कि परमेश्वर के रिधय को देखने से ही चूक सकते है परमेश्वर अपने वचन में अपना रिधय प्रकट करता है जैसे किसी इमारत का काम उसकी बुनियाद डाल देने के बात नहीं रुपता वैसे ही परमेश्वर का उद्देश यही रुप नहीं जाता है दो दिमुथियोस पीसरा अध्याय सोला सत्रा में हम पढ़ते हैं कि संपूर्ण पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है और शिक्षा, ताड़ना, सुधार और धार्मिक्ता की शिक्षा के लिए उपयोगी है जिससे की परमेश्वर का भग प्रतेक भलेक काम के लिए कुशल और तत्पर हो जाए परमेश्वर ने इस पुस्तक में ठीक उसी तरह से अपनी श्वास फुकी है जैसे उसने आदम में फुकी थी अगर परमेश्वर ने आदम में श्वास न फुकी होती तो वो सिर्फ एक मिट्टी का धेर ही रहता और कोई भी पुस्तक जिसमें परमेश्वर ने श्वास नहीं फुकी है वो भी मिट्टी का धेर ही है परमेश्वर का वच्चन हमें इसलिए दिया गया है कि एक हमें सिखाए हमें सही रास्ता दिखाए दो हमारी ताडना करे और हमें डाटे हमारे ईश्वर यता के मार्ग में बने रहने के लिए हमें कठोरता से डाटे जाने की जरुरत होती है तीन जब हम भटकने लगे तो हमें सुधारे सही मार्ग में हमारा पथ प्रदर्शन करे चार हमें धार्मिक्ता में प्रशिक्षित करे ये एक प्रशिक्षन की हस्त पुस्तिका है तो हम देखते हैं कि परमेश्वर का वचन हमारे चरित्र को बदलने के लिए दिया गया है ताकि हम ईश्वर ये स्त्री और पुरुष बन सके इसका अंतिम लक्ष ये है कि परमेश्वर का भग कुशल हो जाए सिद और हूर्ण हो जाए जैसे पानी का एक गिलास लबालब भरा होता है वैसे ही हमारा चरित्र भी गोलाई, संतूलन और पूर्णता में होना चाहिए परमेश्वर की सेवा के लिए हमारा अभीशेक होना है और हमें साधन संपन होना है कि हम उस प्रत्यक भले काम को कर सके जो परमेश्वर ने हमारे लिए पहले से ठराया है पवित्र शास्त्र का यही उद्देश है इसलिए आप जब भी बाइबल पढ़े तो इनी उद्देशों की पूर्दी के लिए पढ़े दूसरों को सिखाने के लिए नहीं सिर्फ पवित्र आत्मा ही हमें परमेश्वर का वचन सिखा सकता है वही पवित्र आत्मा जिसने पहली शताबदी में प्रेरितों को सिखाया था वही पवित्र आत्मा 21 शताबदी में हमें भी सिखाना चाहता है जुलाई 1969 में मेरा नया जन्म होने के बाद मैंने पवीत्र शास्त्र का इसी तरह अध्यन किया है मैं किसी बाइबल स्कूल या बाइबल कॉलेज में नहीं गया जब मैंने अनेक घंटे परमेश्वर के वचन का अध्यन करने में बिताने शुरू किये तब पवित्र आत्मा ने मुझे परमेश्वर का वचन सिखाया जब इशु इमाउस के मार में दो शिशों के साथ चलता हुआ जा रहा था तो उसने पवित्र शास्त्र को उनके लिए खोल दिया अगर आज हम भी उसके साथ चलेंगे तो वो हमारे लिए भी यही करना चाहता है इन शिशों ने ये पाया कि जब प्रभू उन्हें पवित्र शास्त्र का अर्थ समझा रहा था तो उनके रिदे उत्तेजित हो रहे थे लूका 24-32 आज जब पवित्र आत्मा हमारे लिए पवित्र शास्त्र को खोलेगा तो हमारे रुधय में भी यही होगा जिन सत्यों को परमेश्वर अपने वचन में खोलता है वो कभी नीरस नहीं हो सकते क्योंकि इशु कभी नीरस नहीं होता अगर हम अपने प्रभू के साथ साथ चलेंगे तो हमारे रिधे भी हमारे अंदर उत्तेजित होगे क्योंकि हम वचन में मसीह की महिमा को देख सकेंगे पुरानी वाचा में लोग परमेश्वर के लिखीत वचन पर चिंतन मनन करते थे लेकिन अब हम उस वचन में मन लगाते है जो देहधारी हुआ हमारा प्रभू ईशु मसीह युहन्ना एक चौदा अब जब हम वचन पर मनन करते है तो हम ईशु की महिमा को देखते है देखिए दूसरा कुरिंधियो तीन अट्रा एक व्यक्ति जो निरंतर उस महिमा को देखता रहेगा वो ऐसे वरक्ष के समान होगा जो जल धाराओं के किनारे लगाया गया है और जो हमेशा फलवन्थ होता रहेगा वो व्रुद्धावस्था में भी पलवन्थ होगा भजन सहीता एक तीन और बिर्यानवे चौदा हमेशे हर एक के लिए परमेश्वर की यही इच्छा है नीतिवचन पच्चीस दो कहता है परमेश्वर की महिमा किसी बात को गुप्त रखने में है लेकिन राजाओं की महिमा गुप्त बात को डूण निकालने में है सोना और हीरे बहुत गहराई में मिलते हैं वो पृत्वी की सतह से हजार और फीर नीचे होते हैं पवित्र शास्त्र भी ऐसा ही है उसकी भरपूरी उसकी गहराई में छुपी हुई है हम मसीह में राजा है और हमारी महिमा परमेश्वर के वचन के शुपे हुए गुप्त खजानों को डूण निकालने में है ईशु ने एक बार ये कहा हे पिता मैं तेरी स्तूती करता हूँ कि तुने ये बाते ग्यानियों और बुद्धिमानों से छुपा कर रखी और बच्चों पर प्रकट की है मत्ती ग्यारा पच्चिस पवीत्र शास्त्रों को समझने के लिए हमें चतुर होने की जरुरत नहीं है लेकिन हमारे बीतर एक बच्चे जैसा साफ, नम्र, दीन और भरोसा करने वाला रिधय होना चाहिए हमारी चतुरा ही नहीं बलकि हमारे रिधय की दशा ये सूनिश्शित करती है कि हमें पवीत्र शास्त्र समझ में आएगा या नहीं परमेश्वर का वचन हमें भरोसा करने के लिए प्रतिग्याय देता है और पालन करने के लिए आग्याय देता है उसमें हमारे लिए ताड़ना के शब्द है और साथ ही शांती देने वाले शब्द भी है अगर हमारे विश्वास से जुड़े हर एक मामले में हम बाइबल के अधिकार को सर्वोच्च नहीं मानेंगे तो हम इधर उधर हिश्कोले खाते रहेंगे और अंत में ये होगा कि हम अपने विश्वास को खो वैठेंगे भजनकार हमें बताता है कि परमेश्वर ने अपने वचन को अपने नाम से भी ज्यादा महान किया है भजन सहीता 138.2 इसलिए इसे अस्विकार या अंदेखा करने या इसके साथ सतही तोर पर विवार करने से बहुत बड़ा नुखसान होगा जिसकी क्षती पूर्थी न हो सकेगी लेकिन इसका आदर करने से एक अतूल्य खजाने का दुआर खुल जाता है एक परिचय के रूप में इन शब्दों के साथ आईए हम परमेश्वर के वचन का अपना अध्ययन शुरू करते है जैक पुनन बैंगलोर नवंबर 2015 पुराना नियम उत्पत्ति आरम इसमें हम देखेंगे स्रुष्टी दो पुरुष जिन्होंने शैतान की बात सुने दो पुरुष जो परमेश्वर के साथ साथ चले बैबिलोन यरूशले अबराम और मलकी सिदग इसाग का जीवन याकूब का जीवन और युसुफ का जीवन उत्पत्ति उत्पत्ति का अर्थ आरम है इस पुस्तक में हम स्रिष्टी के आरम, मनुष्य के आरम, मानव चाती में पाप के आरम, छुटकारे के आरम का संदेश, धर्मान्धता और आत्मिकता की दो धाराओं के आरम बेबिलोन के आरम, यरुशलेम के आरम और जुटे धर्म और सच्चे धर्म के आरम के विशय में पड़ते हैं पवित्र शास्त्र इन शब्दों के साथ आरम होता है आरम में परमेश्वर हमारे जीवन में प्रति दिन ऐसा ही होना चाहिए मनुष्य नहीं, परमेश्वर हमारे जीवन की हर एक बात के आरम में होना चाहिए हमारे जीवन के हर एक शेत्र में हमारे लक्ष और हमारी महत्वा कांख्शाओं में सब बातों में परमेश्वर सबसे पहले होना चाहिए और जब भी परमेश्वर को एक ऐसा पुरुश या स्त्री मिलेगी जो अपने जीवन के हर एक शेत्र में उसे पहला स्थान देंगे व्यापार में, वित्ति या मामलों में और प्रति दिन के जीवन में तब परमेश्वर ऐसे व्यक्ति के अंदर और उसके द्वारा क्या कुछ कर देगा उसकी कोई सीमा न होगी श्रुष्टी, अध्याय एक में हम श्रुष्टी की रचना का वर्णन पाते हैं इस अध्याय में आने वाले दो भिन्न शब्दों पर ध्यान दीजिए रचा और बनाया इन दोनों शब्दों में फर्क है परमेश्वर ने प्रुथ्वी को रचा पहला अध्याय पहला वचन लेकिन उसने आकाश को बनाया एक साथ उसने मनुष्य को रचा लेकिन उसने प्रुथ्वी के जिव जन्तूओं को बनाया एक पच्चीस बनाया किसी ऐसी चीज में से कुछ बनाने के विशय में बताता है जो पहले से अस्तित्व में थी जबकि रचा जाना किसी ऐसी चीज के विशय में बताता है जिसका पहले अस्तित्व नहीं था आदी में परमेश्वर ने आकाश और प्रुथ्वी की रचना की ये हो सकता है कि ये रचना लाखों और करोडों साल पहले हुई हो हम नहीं जानते जब परमेश्वर के बोले गए शब द्वारा आकाश और प्रुथ्वी की रचना हुई इब्रानियो ग्यारा तीन तब उसने सब कुछ सित्व बनाया था परमेश्वर जो कुछ बनाता है उसमें कुछ गलत हो ही नहीं सकता तब प्रुथ्वी बेडोल, वीरान और अंधियारी कैसे हो गई अध्याय एक, दो में परमेश्वर कुछ भी बेडोल, वीरान या अंधकार में नहीं बनाता वो ऐसी हो गई क्योंकि पद एक और पद दो के बीच के अंतराल में कुछ हुआ था स्वर्दूत लुसीफर का पतन हुआ था और वो शैतान बन गया था यहीं वो समय था जब पाप ने स्रिष्टी में प्रवेश किया था इस जगह उसका उलेक इसलिए नहीं किया गया है क्योंकि बाइबल स्वर्दूतों के लिए नहीं बलकि मनुष्यों के लिए लिखी गई है यही वज़ा है कि मनुष्य की रचना के विशे में पहले ही अध्याय में लिखा हुआ है जबकि लूसीफर के पतन का बयान बहुत बाद में किया गया है यशया, चवदा और एजकेल 28 में अध्याय एक के बाकी हिस्से में जो हम पढ़ते हैं वो प्रष्ट, दूशी, अंधकार में और वीरान पृत्वी की पुनर रशना का वृत्तान थे और अध्याय के अंतक पहुँचते-पहुँचते हम ये पाते हैं कि पृत्वी एक बार फिर से सुन्दर बन गई है स्वेम परमेश्वर ने उसे देखा और कहा बहुत अच्छा है अध्याय एक में हम सब के लिए एक संदेश है शैतान भी मानव जाती में आ गया है और उसने मनुश्य को भी बिलकुल वैसा बना दिया है जैसा पद दो में कहा गया है विरान, बेडोल और अंधकार में हमने परमेश्वर के स्वरूप और समानता को खो दिया है परमेश्वर ने आदम को ऐसा नहीं बनाया था आदम सित रूप में रचा गया था लेकिन शैतान आया और उसने मनुश्य को बरबाद कर दिया और परमेश्वर को मनुश्य की उनरचना करनी पड़ी परमेश्वर इस समय बरबाद हो चुकी मानव जाती की उनरचना के काम में व्यस्थ है इससे कोई फरक नहीं पड़ता कि आप कितने विरान, बेडोल या अंधकार में है अध्याय एक ये सिखाता है कि परमेश्वर आपको फिर से बना सकता है वो आपको इतना सिद्ध बना सकता है कि अंततहा आप एक सिद्ध रूप में उसकी समानता को प्रतिभिंबित करेंगे और स्वयम परमेश्वर आपको प्रामानिक ठहराते हुए ये कहेगा बहुत अच्छा है यही बाइबल के सबसे पहले अध्याय का संदेश है लेकिन ये परिवर्तन कैसे हुआ? अगर आप ये समझ लेंगे कि ये कैसे हुआ तो आपके जीवन में भी ऐसा ही परिवर्तन हो सकेगा प्रती दिन परमेश्वर ने अपना शब्द बोला उसने पहले दिन कुछ बोला उसने दूसरे दिन कुछ बोला वो प्रती दिन बोला आपको बाइबल के पहले ही अध्याय में यही देखने की जरूरत है कि हमारा परमेश्वर जीवित परमेश्वर है जो बोलता है अगर आप परिवर्ति होना चाहते हैं तो जिस बात की आपको सबसे ज्यादा जरूरत है वो है परमेश्वर को आप से बोलते हुए सुनना मनुष्य सिर्फ रोटी से ही नहीं जियेगा बलकि हर एक उस शब से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है मत्ती 4.4 परमेश्वर ने मनुष्य के जीने की योजना इस तरह बनाई है इसलिए अगर हम प्रति दिन उसकी आवाज को नहीं सुनेंगे तो हम परिवर्थित नहीं होगे हमें परमेश्वर की बात सुनने की आदट डालनी पड़ती है परमेश्वर प्रति दिन बोलता है लेकिन ज्यादातर विश्वासी उसकी बात सुनते ही नहीं है ऐसे ही लोग भी है जो प्रति दिन बाइबल तो पढ़ते है लेकिन परमेश्वर की बात नहीं सुनते परमेश्वर की बात सुनना और बाइबल पढ़ना एक ही बात नहीं है अब बाइबल को एक उपन्यास की तरह पढ़ सकते है ये रसायन शास्त्रे की पाठ्य पुस्तक की तरह उसका अध्यान कर सकते हैं और ये हो सकता है कि आप कभी वो बात न सुन सके जो परमेश्वर आपके रिधय के साथ करना चाहा रहा है दूसरी बात जो हमने देखी वो ये कि परमेश्वर का आत्मा जल पर मन्रा रहा था पहला अध्यान दूसरा वचन जब आप परमेश्वर को बोलता हुआ सुन लेते हैं तो आपको पवित्र आत्मा को ये अनुमती देनी होगी कि वो आप पर मन्रा सके सिर्फ तभी ऐसा होगा कि आप परिवर्तित होगे हम पवित्र आत्मा को आरम से ही परमेश्वर के वचन के साथ काम करता हुआ पाते हैं सिर्फ पवित्र आत्मा ही मनुष्य को बदल सकता है ये परमेश्वर के वचन और पवित्र आत्मा का सामूहिक काम था जिसने उस अस्तव्यस्तपड़ी प्रित्वी को बदल कर सुन्दर बनाया मसीहत में आज सबसे बड़ी जरुरत संतूलन की है बहुत से विश्वासी परमेश्वर के वचन के अध्यान पर जोर देते है लेकिन उसी समानता में पवित्र आत्मा पर निर्भर होने पर जोर नहीं देते है अगर पवित्र आत्मा द्वारा योग्यता दिये बिना आप परमेश्वर के वचन का अध्यान करेंगे तो आप एक हड़ी की तरह सूखे हुए और वैसे ही मरे रहेंगे दूसरे पवित्र आत्मा की सेवकाई पर जोर देते है और परमेश्वर के वचन को नजर अंदाज करते है और इस तरह वे ऐसे भावुकतावाद में फस जाते है जिसे वे पवित्र आत्मा का काम समझने लगते है भाववाले इंजिरों की तरह वो पट्री से उतर गए होते है परमेश्वर के वचन की पट्री से वे जोर से सीटी बजाते हैं बहुत सा शोर करते हैं लेकिन वे मिट्टी में धसे होते हैं और आगे नहीं बढ़ पाते क्योंकि वे परमेश्वर के वचन को उनका मार्ग दर्शन करने की अनुमती नहीं देते इस तरह हम देख सकते हैं कि हमें धार्मिक्ता के सही मार्ग में सिद्ध होने के लिए बाइबल के पहले अनुच्छेद में ही सौंशोधन और शिक्षन मिल सकता है एक चार में हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने जोती को अन्धकार से दूर किया इस विभाजन को चवते दिन दोराया गया है एक अठ्रा में ये एक बहुत जरूरी बात है और इसी वज़े से इसे दोराया गया है जब परमेश्वर ने जोती की रचना की तो वो ये नहीं चाहता था कि अन्धकार उसमें मिश्रित हो इसलिए उसने ये विभाजन किया बहुत लोग ये कलपना करते हैं कि अलग करने का सारा काम शैतान ही करता है लेकिन हम यहां ये पढ़ते हैं कि विभाजन करने वाला सबसे पहला व्यक्ति परमेश्वर था जोती की अन्धकार के साथ कोई संगती नहीं हो सकती जब हमारे रुधयों में जोती आती है तो सबसे पहला काम जो परमेश्वर करना चाहता है वो यही है कि हमें ऐसी हर एक पास से दूर कर दे जो अन्धकार में है दो कुरिंथियों चार छे में हम जोती की रचना के विशे में एक ईश्वरिय व्याख्या पाते है वहां हमें ये बताया गया है कि ये परमेश्वर की महिमा के ज्यान की जोती है जो ईश्व मसी के मुक में से हमारे रुधयों में चमकी है पिर दो अध्याय के बाद दो कुरिंथियों 6, 14-17 में हमें सारे अंधकार से दूर होने की जरुरत के विशे में बताया गया है संसार अंधकार से भरा हुआ है और हमारे रिधे में संसार का कुछ भी नहीं होना चाहिए जब मसीही लोग अंधकार से अलग नहीं होते हैं तब उसका नतीजा उल्जन ही होता है जब परमेश्वर ने सूर्य और चंद्रमा को आकाश के बीच में रखा तब उसने फिर जोती को अंधकार से दूर किया 1. 18 दोनों ही अउसरों पर हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने देखा कि अच्छा है जब आप ऐसी हर एक बात से अलग हो जाएंगे जो अंधकार की है तब ही परमेश्वर ये कह सकेगा ये अच्छा है वरना वो ये न कह सकेगा ऐसे बहुत है जिनोंने जोती पाने के बाद अपने आपको अंधकार से अलग नहीं किया है यही वज़ा है कि उनके मसीही जीवन में इतनी सारी समस्याए है मनुष्य की रचना छटे दिन हुई थी आदम से पहले मैदान के पशू भी उसी दिन रचे गय थे पद 24 वे पशू भी उसी मिट्टी में से रचे गय थे जिसमें से मनुष्य बना था सिर्फ एक बात ऐसी थी जो मनुष्य को उन पशूओं से अलग करने वाली थी परमेश्वर ने मनुष्य के अंदर श्वास हुका ये सिर्फ मनुष्य के अंदर मौझूद परमेश्वर का आत्मा ही है जो उसे पशूओं के स्तर पर होने से अलग करता है इसे हम ये जान सकते हैं कि अगर हम परमेश्वर के आत्मा द्वारा जीना छोड़ देंगे तो जल्द ही हम पशुओं के स्तर तक पहुँच जाएगे परमेश्वर ने मनुष्य को भूमी के मिट्टी से बनाया कि वो उसे ये सिखा सके कि परमेश्वर की श्वास से अलग होने के बाद वो कुछ भी नहीं है परमेश्वर ने सात्वे दिन को विश्राम के दिन के रूप में अलग रखा परमेश्वर के लिए वो सात्वा दिन था लेकिन मनुष्य के लिए वो पहला दिन था मनुष्य छटे दिन के अंत में रचा गया था इसलिए उसके जीवन का पहला ही दिन विश्राम का दिन था परमेशवर मनुष्यों को सिखाना चाहा रहा था कि परमेशवर के लिए काम करने जाने से पहले उसे परमेशवर के साथ संगती करनी चाहिए आदम और हव्वा को अदन की वाटिका में परमेश्वर के साथ संगती में एक दिन बिता लेने के बाद ही वाटिका में काम करने जाना था यही मनुष्य के लिए इश्वरिय क्रम है पहले संगती और फिर काम आरम में स्वयम परमेश्वर फिर परमेश्वर का काम हमें इस क्रम को भूल जाना हमारे ही लिए खतरनाक होता है यही वजह थी कि परमेश्वर ने इस्रायल को इतनी कठोरता से विश्राम दिन का पालन करने की आग्या दे थी आज परमेश्वर के लोगों के लिए सब्द का विश्राम बाकी है इब्रानियो चार नव पद एक अठाइस में परमेश्वर ने आदम से कहा था कि फूलो फलो और प्रित्वी में भर जाओ परमेश्वर की अपेक्षा नुसार ये कैसे होना था अवश्य ही एक लेंगिक संबन स्थापित होने के द्वारा परमेश्वर ने लेंगिक क्रिया की रचना की थी और उसने मनुष्य से कहा था कि वो उसका उप्योग करे परमेश्वर ने स्रीष्टी की रचना के अंत में जब बहुत अच्छा है एक इकतिस में कहा था तब उसमें मनुष्य में रखा लेंगिक काम भी शामिल था तो हम देख सकते हैं कि विवाह में लेंगिक संबन एक ऐसी बात है जिसे परमेश्वर ने बहुत अच्छा कहा है लेंगिक संबन विवाह के बाहर बहुत बुरा है लेकिन विवाह के अंदर बहुत अच्छा है ऐसे बहुत से मसी है जो विवहा के अंदर भी लेंगिक संबन को बहुत बुरा समझते है और सोचते हैं कि अगर वे विवाह नहीं करेंगे तो ज्यादा पवित्र हो जाएंगे ये बात पवित्र शास्त्र के अनुसार नहीं है जब परमेश्वर ने मनुष्य को बनाया तो उसने उसे आशिश दी एक अठाइस उसने उसे न सिर्फ फलने फूलने के लिए कहा बलकि पृत्वी पर सब कुछ उसके वश में करते हुए उस पर अधिकार रखने के लिए भी कहा तो हम देखते हैं कि परमेश्वर ने मनुष्य को गुलाम बनने के लिए नहीं बलकि राज करने के लिए रचा था परमेश्वर ने मनुष्य को ऐसा प्रबल होने के लिए रचा था जिसमें सब कुछ उसके पैरो तले था उत्पती में हम परमेश्वर की उस इच्छा के विशे में पढ़ते हैं जिसमें वो चाहता था कि मनुष्य राज करे और प्रकाशित वाक्य में हम परमेश्वर की उस इच्छा के विशे में पढ़ते हैं जिसमें वो चाहता है कि मनुष्य जय पाए प्रकाशित वाक्य 21 साथ ये मनुष्य के लिए परमेश्वर की मूल इच्छा थी और उसे अंत दहा कुछ ऐसे मनुष्य मिल जाते हैं जो उसकी इस योजना को पूरा करते हैं और जय पाते हैं आपके लिए परमेश्वर की योजना यही है कि आप सब पर अपना अधिकार रखे वो चाहता है कि आप अपने जीवन में पाप पर, अपने क्रोध पर, अपनी लालसाओ और मनोवेगों पर अधिकार रखे वो चाहता है कि आप इन सब को अपने पैरो तले रखे परमेश्वर ने आपको गुलाम होने के लिए नहीं बनाया उसने आपको विजेता और शासक होने के लिए रचा था और ये तबी हो सकता है जब परमेश्वर आपको आशिश दे जैसा हम एक 28 में पढ़ते हैं अध्याए एक में ये ध्यान दे कि परमेश्वर ने हर एक दिन के काम का परिक्षण किया और उसका अच्छा होना प्रमानित किया परमेश्वर ने दूसरे दिन के लिए ये नहीं कहा क्योंकि शैतान को जिसे परमेश्वर ने नीचे फेका था दूसरे आकाश स्वर्ग में रहने की अनुमती दी गई थी हमें भी परमेश्वर को ये अनुमती देनी चाहिए कि वो हमारे काम को प्रती दिन देखे कि वो उसकी सराना के योग्य है या नहीं अध्यव दो में मनुष्व की रचना के विशय में और विस्तार से दिया गया है वहाँ हम देखते हैं कि परमेश्वर ने मनुष्यों को तीन उपहार दिये विवाह के लिए साथी, हवा, रहने के लिए एक घर, अधन, और करने के लिए एक काम, बागबाने ये वे तीन बाते हैं जिने आज बहुत से युवा खोज रहे हैं परमेश्वर की इस बात में दिल्चस्पी थी कि वह आदम के लिए इन तीनों बातों को पूरा करे वह इन तीनों बातों को आज भी अपने बच्चों के लिए पूरा करना चाहता है आदम को परमेश्वर से इन तीनों को मांगना भी नहीं पड़ा था परमेश्वर ने स्वयम आदम की जरूरत को देखा और उसने उन्हें उसके लिए उरा किया परमेश्वर आपके विवहा के लिए एक साथी की, एक घर की और आपकी एक रोजगार की जरूरत को भी जानता है अगर आप उसके साथ साथ चलेंगे तो वह इन्हें और इनके अलावा दूसरी जरूरतों को भी उरा करेगा दूसरा अध्याय ग्यारा बारा ऐसा कहता है कि अदन का सोना जो था वो अच्छा था सिर्फ परमेश्वर की उपस्तिती में ही सोना अच्छा है परमेश्वर से अलग सोना एक फंदा है और वह एक श्राब भी बन सकता है दो उन्नीस बीस में हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने सभी वनपश्यों और पक्ष्यों को आदम के पास लाया ताकि वह उनके नाम रखे पिर हम ये शब पढ़ते हैं पर आदम के योग्यों कोई सहायक न मिला इस वाक्यां उससे ऐसा लगता है कि जब आदम ने हर एक पशू का एक साथी देखा तो उसने सोचा कि क्या उन्मे से वो अपने लिए कोई साथी चुन सकता है सिह की सिहनी थी, हाती का भी साथी था, बिल्ले का भी बिल्ला था और इस तरह सब के साथी थे आदम ने एक एक करके उन सब को देखा और उन्हें अस्विकार करता गया क्योंकि उनमे से कोई उसके स्वभाव के अनुसार नहीं था और जब आदम ने उनमे से हर एक को अस्विकार कर दिया तब परमेश्वर ने कहा ठीक है, मैं तेरे लिए एक योग्य सहायक बनाऊंगा तब उसने आदम को गहरी नीन में सुला दिया और उसके लिए एक पत्नी बनाई इसमें एक आत्मिक सिधान प्लागू होता है अगर आप परमेश्वर की संतान है और आप विवा के लिए एक साथी ढून रहे है तो परमेश्वर कुछ सुन्दर युवतियों को या सजिले युवाओं को आपके नजदिक आने देगा जिन में वही इश्वर्य सोभाव नहीं होगा जो नया जन पाते समय आपको मिला है परमेश्वर उनके द्वारा आपको परखेगा कि आप उनमें से किसी को अपने साथी के रूप में चुनते है या नहीं अगर आप ऐसा करेंगे तो आप उसे पाने से चूप जाएंगे जिससे परमेश्वर ने आपके लिए तयार किया है परमेश्वर को आदर दे और उसके वचन का पालन करे जो कहता है अविश्वासियों के साथ असमान जुए में न जुतो दो कुरिंथियों 6-14 और वो आपको उसका सर्वश्रेष्ठ देगा इस पर ध्यान दे छे दिनों में छे बार अच्छा है कहने के बाद एक चार, दस, बारा, अठारा, एक्कीस और पच्चीस एक एक उसने कहा ये अच्छा नहीं है 2-18 आदम का अकेले रहना अच्छा नहीं था पिर जब उसने हवा को बनाया तब उसने कहा बहुत अच्छा है 1-31 परमेश्वर की स्रिष्टी में एक प्रसन्न चित्त विवाहित जोड़े के होने से ये फर्क पड़ा था 2-24 में हम वह बढ़ते हैं जिस पर हर एक विवाहित जोड़े को ध्यान देना चाहिए जब एक पुरुश विवाह करता है तो उसे अपने माता पिता को छोड़ कर अपनी पत्नी से लिप्टे रहना होता है ये मुख्यता उनसे शारिरीक रूप में नहीं हाला कि वह भी जरूरी हो सकता है लेकिन ये भावनात्मक रूप में अलग होने के विशे में है एक व्यक्ति का जब विवा हो जाता है तो उसका वैवाहिक साथी उसके लिए उसके माता पिता से बढ़ कर होना चाहिए एक विवाहिक जोड़े को अपने पारिवारिक फैसले अपने माता पिता के साथ मिलकर नहीं बलकि एक दूसरे के साथ मिलकर करने चाहिए मेरी ये इच्छा है कि मैं ये महत्वपूर्ण संदेश लेकर पूरे भारत के कोने कोने में विवाहित जोडों के पास पहुंचा सकूँ अगर हर एक विवाहित व्यक्ति इस आग्या का पालन करता तो हमारे देश में बहुत से प्रसन्न विवाहित जोडे होते परमेश्वर द्वारा दी गई ये वो आध्या है जो जगत में पाप के प्रवेश करने से भी पहले दी गई थी असल में ये बाइबल में हमारे लिए लिखी सबसे पहली आग्या है परमेश्वर ने बाइबल में इसे सबसे पहली आग्या के रूप में क्यो रखा है क्योंकि जिसने विवा का होना तै किया है वो इस कदम के अत्यावशक महत्व को जानता है पिर भी बहुत से विवाहित जोडों ने इसके महत्व को नहीं समझा है दो पुरुष जिन्होंने शैतान की बात सुने अध्याय तीन और चार में हम ऐसे दो पुरुषों के विशय में पढ़ते हैं जिन्होंने शैतान की बात सुने आदम और कैर जिस दरह से वे शैतान की भर्माने वाली बातों में फसे उससे हम कुछ पाठ सीख सकते हैं जब परमेश्वर ने आदम को अदन में भेजा तब उसके साथ उसने किसी दूद को नहीं भेजा कि वो उस पर नजर रखे क्योंकि जब हम पर किसी की नजर नहीं होती है तब ही परमेश्वर हमारे रिधेक के मनोभाव परक सकता है वो हमें तब परकता है जब हमारे आसपास कोई नहीं होता आदम और हव्वा अकेले थे और वे किसी भी रचे हुए जिव की नजर बचा कर पाप कर सकते थे अदन में सुन्दर फोलो वाले हजार व्रुक्ष थे वहां जीवन का व्रुक्ष भी था जिससे वे अनन जीवन पास सकते थे लेकिन आदम और हव्वा ने इन में से किसी को नहीं चुना वे ज्ञान के पीछे गए उन्होंने जीवन को अस्विकार किया और ज्ञान के खोजी बने वही जो आज मनुश्यक कर रहा है अगर आपको बाइबल के ज्ञान और जीवन के बीच चुनाव करने के लिए कहा जाए तो आप क्या करेंगे मुझे यकिन है कि आप सही जवाब देंगे जीवन लेकिन अपने आपको परक कर देखिए क्या आप बाइबल का अध्ययन ग्यान प्राप्त करने के लिए करते हैं या परमेश्वर की आज्या पालन करने के लिए अगर आप ज्यान पाने के लिए बाइबल का अध्यान करते हैं तो आप भी ज्यान के वरुक्ष के पास जाते हैं और भले और बुरे का ज्यान सिर्फ मृत्यु लाता है परमेश्वर ये चाहता है कि हमें भले और बुरे का ज्यान सिर्फ पवित्र शास्र के अध्ययन द्वारा नहीं, उसके साथ एक जीवी संबन में रहते हुए प्राप्त हो अगर हमें परमेश्वर के साथ एक जीवी संबन के बिना ही भले और बुरे का ज्यान होगा, तो हम भटक जाएंगे आदम इसी तरह मरा था, उसे परमेश्वर के साथ एक जीवी संबन में न रहते हुए भले और बुरे का ज्यान हुआ था हमें भले और बुरे का ज्यान पल प्रतिपल पवीत्र आत्मा द्वारा ये पताए जाने से होना चाहिए कि क्या सही है और क्या गलत है इस तरीके के अलावा और किसी भी तरह से भले और बुरे का ज्यान मृत्यू ही लाएगा शैतान ने हवा से कहा कि वो परमेश्वर की तरह बन सकती है तीन पाच में इशु जिस संदेश के साथ आया वो सुनने में ऐसा ही लगता है लेकिन वो पूरी तरह अलग था शैतान ने हवा से ये कहा कि वो ज्यान, अधिकार और सामर्थ में परमेश्वर के समान हो जाएगी जबकि इशु हमसे कहता है कि हम नम्रता, पवित्रता और प्रेम में परमेश्वर के समान हो जाएगे इन दोनों में से कोन से संदेश को लोग जादा चाहेंगे? ये दुखत बात है कि ज्यादा तर विश्वासी भी पहले संदेश के पीछे यी भागते हैं लेकिन हम इसी तरह शैतान की आवाज और ईशु की आवाज के बीच के फर्व को जान सकते हैं परिक्षा बहुत दुर्भोत होती है, शैतान भरमाने वाला है उसकी जालसाजी सतही तोर पर असली चीज नजराती है जब शैतान हवा को भरमा रहा था, तो वो ये संकेत भी दे रहा था कि वास्तव में परमेश्वर उससे प्रेम नहीं करता है अगर परमेश्वर उससे प्रेम करता, शैतान इस बात का इशारा कर रहा था तो वो इस सुन्दर पेड में से उसे खाने देता शैतान हमारे मनों में भी इस तरह ही घुसता है हमें परमेश्वर के प्रेम पर शाक करने वाला बनाते हुए ईशु ने पत्रस से कहा शैतान ने तुझे गेहु के समान फटकने का फैसला कर लिया है और ऐसा करने के लिए उसने परमेश्वर से अनुमती ले ली है लूका 22-31 परमेश्वर ने शैतान को वो अनुमती दे दी थी जैसे उसने अधन में आदम और हवा को गेहु के समान फटकने की अनुमती दे दी थी प्रभु ने पत्रस से कहा मैंने तेरे लिए प्रार्थना की है कि जब तू गेहु के समान फटका जाए तो तेरा विश्वास चला न जाए लूका 22-32 इश्वर ये प्रार्थना नहीं की थी कि पत्रस गिरे नहीं लेकिन ये कि गिरने के बाद भी वो ये विश्वास रखे कि परमेश्वर उससे प्रेम करता है ये है विश्वास परिक्षा और प्रलोभन की घड़ी में अगर हम गिरते भी है और फिर भी परमेश्वर के प्रेम में हमारा विश्वास बना रहता है तो हम जीत गए है अगर आपकी प्रार्थना का जवाब भी न मिला हो और जो आपने चाहा था वो आपको न दिया गया हो और अगर आपको अयूब जैसी किसी गम्वीर परिक्षा में से भी गुजरना पड़े जिसमें आपके बच्चों की मृत्य हो जाए और आपकी संपत्ति नश्ट हो जाए तो भी परमेश्वर के प्रेम पर कभी भी शक न करे यही सच्चा विश्वास है विश्वास से जीने का क्या अर्थ होता है इसका अर्थ है कि लगातार यकीन के साथ ये दावा करते रहना चाहे कुछ भी होता रहे कि परमेश्वर आप से प्रेम करता है अपने पिता के प्रेम में ऐसा विश्वासी उडाओ पुत्र को उसके पिता के घर में वापस लाया था वो जानता था कि हाला कि उसने बहुत से गलत काम किये थे और अपने जीवन को बरबात किया था लेकिन उसका पिता फिर भी उससे प्रेम करता था इसलिए वो अपने पिता के पास वापस लोट सका भले और बुरे के ग्यान का पेड बहुत आकरशक नजर आता था परमेश्वर ने उसे आकरशक बनाया था क्योंकि उसके आकरशक होने पर ही आदम और हवा के ये परक हो सकती थी कि वे परमेश्वर की सुंदर सुरुष्टी को चुनेंगे या स्वयम परमेश्वर को चुनेंगे हर एक प्रलोभन परिक्षा में मूल रूप में हमारा सामना जिस बात से होता है वो यही है क्या हम सुरुष्टी करता को चुनेंगे या उसके सुरुष्टी को चुनेंगे वो प्रलोभन एक सुन्दर स्त्री, सोना या और कोई सुरुजी हुई वस्तु हो सकती है जब हम मनुश्यों से सम्मान और स्विक्रूती पाना चाहते है तब भी हमारे सामने ये वैकल्पिक चुनाव रहता है कि हम परमेश्वर की स्विक्रूती पाना चाहे आप इन में से क्या चाहेंगे? जब हम स्रीजनहार से बढ़कर स्रीजी हुई वस्तुओं को चुनते हैं तब हम पाप करते हैं जब हम स्रीश्टी करता की सारी स्रीश्टी से पहले उसे चुनते हैं तब हम जय पाते हैं ये इतनी सहज बात है पिर भी संसार के ज्यादातर लोग विश्वासियों सही रोज इस परिक्षा में नाकाम होते हैं हम या तो परमेश्वर की श्रिष्टी की आराध्था करेंगे, एक सुन्दर चहरा, सोना या मनुष्य से मिलने वाले सम्मान की आराध्था करेंगे, या हम इन सब को स्वयम परमेश्वर की तूलना में कुडा करकट समझेंगे. एक जय पाने वाले के लिए इशु की सुन्दरता और उससे मिलने वाली सराना उसकी बनाई हुई हर एक चीज से बहुत बढ़कर होती है. अपने जीवन के हर एक फैसले में अगर आप सिर्फ एक यही चुनाव करते रहेंगे, तो आप परमेश्वर के एक पुरूश या परमेश्वर के एक स्त्री बन जाएंगे. आप परमेश्वर और उसके वच्चन को व्यक्तिगत रूप में जानेंगे, जैसा आपको कोई मनुशन नहीं सीखा सकता. हर एक परिक्षा में यही चुनाव करें और कहें, प्रभू मैं सारी स्रीजी हुई वस्तूओं से बढ़कर तुझे चुनता हूँ. यही भेत की बा नहीं, वो इसे बढ़कर ठा. तीन सत्रा में परमेश्वर ने उससे कहा, तुने अपनी पत्नी की बात मानी है. क्या अपनी पत्नी की बात मानना पाप है? हाँ, अगर वो परमेश्वर की आग्या न मानने की दिशा में ले जाता है, तो परमेश्वर ने आदम को घर का मुखिया बनाया था, लेकिन उसने अपने उस अधिकार का इस्तमाल नहीं किया, उसने अपने पत्मी को शैतान से बाते करते देखा, और उस वारताल आपको रोकने की कोशिश करने के बज़ाय, वो खड़ा खड़ा उनकी बाते सुनता रहा, उससे अपने अधिकार का इस्तिमाल करते हुए ये कहना चाहिए था, वहां से दूर हटो और उसकी बाते मत सुनो, आज आदम जैसे बहुत से पती है, वे अपने घर क मुखिया नहीं है, आदम ने तब पाप किया, जब उसने अपने मुखिया होने की जिम्मेदारी को नहीं निभाया, परमेश्वर एक भला परमेश्वर है, उसने शैतान और भूमी को श्रापे ठेराया, लेकिन उसने आदम को श्राप नहीं दिया, वहां हम परमेश्वर के महान प्रेम को देखते है परमेश्वर ने आदम और हवा को ढापने के लिए एक पशु का बली दिया वो प्रुध्वी पर पहली मृत्यु थी आदम के पाप के लिए एक निर्दोष पशु की बली दी गई और उस पशु के चमडे से आदम और हवा के नंगेपन को ढापने के लिए वस्त्र बनाए गए ये उस काम का चित्र था जो परमेश्वर एक दिन कलवरी की सूली पर करने वाला था जिसमें वो अपने पुत्र को मरने देने वाला था कि उसकी धार्मित्ता हमारा वस्त्र बन सके मनुष्य के पाप करने से पहले जीवन के व्रुक्ष के सामने कोई ज्वाला में तलवार नहीं थी आदम उसके पास जा सकता था और उसमें से खाकर अनन जीवन पा सकता था लेकिन मनुष्य के पाप करने के बाद परमेश्वर ने एक ज्वाला में तलवार को उसके चारो और घूमने के लिए नियुक्त कर दिया अगर आज आप उस व्रुक्ष में से खाना चाहते हैं तो आपको अपने शरीर पर उस तलवार को गिरने देना होगा हमें अब अपने पापों के लिए दर्ण पाने की कोई जरूरत नहीं रह गई है क्योंकि वह तलवार कलवरी में इशू पर गिर चुकी है लेकिन आज उस तलवार का हमारे शरीर पर गिरना जरूरी है जैसा पवलुस ने कहा मैं मसी के साथ सूली पर चड़ाया गया हूँ मैं जीवित हूँ गलतियो दो बीस जब हम सूली पर इशू के साथ एक हो जाते है तब वह तलवार हमारे शरीर पर गिरती है और हम अनन्द जीवन में सहबागी हो सकते है जीवन पाने का कोई दूसरा तरीका नहीं है ये तलवार अज जीवन के व्रुख्ष की रक्षा करती है आदम के पाप की सजा के लिए परमेश्वर ने जिन शब्दों का इस्तमाल किया जरा उन शब्दों पर ध्यान दे श्राब, पीड़ा, काटे, पसीना, धुल, मौत तीसरा अध्याय, सोला से उननिस सूली पर ईशु के दुख और उसकी मृत्यु में हम इन सब शब्दों को पाते है ईशु ने ये सब कुछ अपने उपर इसलिए लिया कि हम उस दण से पूरी तरह मुक्त हो सके जो आदन में आदम को दिया गया था हम देखते हैं कि जैसे ही आदम का परमेश्वर से रिष्टा तूटा उसका उसकी पत्नी से भी रिष्टा तूट गया इसका प्रमाण यही है कि उसने अपनी पत्नी पर दोश लगाना शुरू कर दिया था जब भी आप दूसरों पर दोश लगाने वाले हो जाते हैं तो यह इस बात का प्रमाण होता है कि आपका परमेश्वर से रिष्टा तूटा हुआ है जब आप परमेश्वर के साथ संग्यती में होते हैं तब आप दूसरों पर दोश नहीं लगाते आप अपना न्याय करने वाले बन जाते हैं यह शैतान है जो भाईयों पर दोश लगाने वाला है अध्य चार में हम एक और ऐसे व्यक्ति के विशे में पढ़ते हैं जिसने शैतान की बात सुनी कैन हवा ने कैन को जन दिया और उसने कहा मैंने प्रभू की कृपा से एक मनुष्य बनाया है चार एक उस समय एक मनुष्य का जन्म एक चमतकार था क्योंकि कैन एक जीवित प्राणी के रूप में जगत में जन्म लेने वाला पहला व्यक्ति था और हवा ने कहा परमेश्वर ने एक मनुष्य बनाया है और मैंने भी एक मनुष्य बनाया है मैंने अपनी ही देह में से एक मनुष्य बनाया है वहां एक गर्व की आत्मा प्रकट हुई थी मैंने बनाया मैंने रचा परमेश्वर ने थोड़ी मदद की लेकिन मैंने किया है और उसका पुत्र कैन उस गलत आत्मा के साथ बड़ा हुआ कैन और हाबिल परमेश्वर के लिए भेट लाए अगर आप पच्चार चार को ध्यान से पड़ेंगे तो आप पाएंगे कि वह ये नहीं कहता जैसा कुछ लोग सोचते हैं कि परमेश्वर ने हाबिल की भेट को ग्रहन किया और इसलिए हाबिल को स्विकार किया नहीं वो कहता है परमेश्वर ने हाबिल को पहले और फिर उसकी भेट को स्विकार किया ये इसी क्रम में है इसी तरह ऐसा नहीं था कि उसने कैन की भेट को ग्रहन नहीं किया था इसलिए उसने कैन को भी स्विकार नहीं किया था नहीं उसने पहले कैन को अस्विकार किया था और फिर उसकी भेट को ग्रहन करने से इनकार किया था बाइबल कहती है कि दुष्ट का बलीदान परमेश्वर की द्रिष्टी में ग्रुनित होता है नीती वचन 21-27 चाहे वो कितना भी अच्छा क्यों न हो कैन एक दुष्ट व्यक्ति था इसलिए परमेश्वर ने उसका बलीदान ग्रहन नहीं किया था जब कैन क्रोधित हुआ तब परमेश्वर ने आकर कैन को ये चेतावनी दी कि वो खत्रे में पड़ गया है अदन में परमेश्वर आदम को खोशता हुआ आया था और अब वो कैन को खोशता हुआ आता है हमेशा परमेश्वर ही खोये हुए मनुष्य को खोशता हुआ आता है इशु भी जगत में खोये हुए मनुष्य को ही खोशता हुआ आया था जब भी हम पीछे हड जाते हैं और मार्क से भटक जाते हैं तब हर बार परमेश्वर ही हमें खोश्ता हुआ आता है हमारे लिए ये बहुत उत्सा जनक बात है परमेश्वर ने आकर कैन को चेतावनी दी लेकिन कैन ने उस चेतावनी पर कोई ध्यान नहीं दिया जो पाप उसके रिदह के द्वार पर दुपका बैठा था उसने उसे ये अनुमती दे दी कि वो उसके भीतर आकर उसका नाश कर दे मनुष्य के अदन में से निकाले जाने के बाद इर्शा वो पहला पाप है जिसका पवीत्र शास्त्र में उल्ले किया गया है एक बड़े भाई की अपने छोटे भाई के प्रती इर्शा क्योंकि परमेश्वर ने छोटे भाई को आशिश दी थी जब भी आप अपने से छोटे किसी भाई को परमेश्वर से ज़्यादा आशिश या ज़्यादा अभिशेक पाया हुआ देखते हैं तो ध्यान रखे कि आप उससे इर्शा न करें वरना आप भी कैन के मार्ग में जा सकते हैं अब ये देखे कि परमेश्वर ने कैन से क्या कहा तू श्रापित है चार ग्यारा ऐसा क्यों हुआ कि परमेश्वर ने आदम को श्राप नहीं दिया लेकिन कैन को श्राप दिया आदम के मामले में परमेश्वर ने सिर्फ भूमी को श्रापित ठहराया था आदम को नहीं इसका कारण ये था कि जब आदम ने पाप किया तो उसने सिर्फ अपनी हानी की थी लेकिन जब कैन ने पाप किया तो उसने दूसरे की भी हानी की थी जब आप सिगरेट या शराप पीने जैसे पाप करते हैं तब आप सबसे ज्यादा अपनी देह को नुकसान पहुँचाते हैं लेकिन इसमें आप सिर्फ अपना ही नुकसान करते हैं लेकिन जब आप निंदा करते हैं तब आप दूसरों का भी नुकसान करते हैं और ये ज्यादा गंभीर पाप है लेकिन ऐसे कितने मसी है जो ये मानते हैं कि निंदा करना सिगरेट पीने से ज्यादा घिनोना पाप हैं जो पाप दूसरों को चोड़ पहुचाते हैं वे परमेश्वर की नजर में उन पापों से ज्यादा गंभीर है जो सिर्फ आपको चोड़ पहुचाते हैं कैन इसी वज़े से श्रापित हुआ था इसलिए जब आप दूसरों को चोट पहुँचाए तो उसे एक गंभीर बात मानना परमेश्वर ने कैन से कहा चार दस तेरे भाई का लहू भूमी से चिला कर मेरी दुहाई दे रहा है उस व्यक्ति का लहू जिसका आपने निंदा करने दुआरा नुकसान किया है परमेश्वर की दुहाई देता है वो तब तक दुहाई देना बंद नहीं करेगा जब तक आप उस पाप का अंगिकार करते हुए परमेश्वर से शमा नहीं मांगेंगे और उससे भी आपको शमा करने के लिए नहीं कहेंगे जिसकी आपने निंदा की है वरना आपका पाप न्याय के दिन तक परमेश्वर के सामने चिलाता रहेगा जब कैन को दंद दिया गया तो उसने कहा मेरा दंद सहने से बाहर है नर्प में जाने वाले सभी लोग यहीं कहेंगे वो यह नहीं कहेंगे मेरा पाप बहुत बड़ा है वो यहीं कहेंगे मेरा दंद बहुत ज्यादा है क्या आपका पाप आपको ज्यादा सताता है या उस पाप का दंद इस सवाल के जवाब से आप यह जान सकेंगे कि आप एक ईश्वर्य व्यक्ति है या एक अधर्मी व्यक्ति है एक अधर्मी उस सजा से ज़्यादा चिंतित होता है जो उसके पाप के लिए उसे मिलने वाली है लेकिन एक ईश्वर्य व्यक्ति का रिद है उसके पाप की वजह से तूड जाता है कैन परमेश्वर की उपस्तिती से चला गया और उसके बच्चे भी उसके जैसे ही बने उसका एक उत्र भी हत्यारा बना उन्होंने अनेक स्रियों से विवहा किये उन्होंने अपने मनोरंजन के लिए संगीत वाध्य बना लिए इसमें हम उत्ते जना भरे तेज संगीत, रौक और मनोरंजन के संसार का आरम देख सकते हैं उन बच्चों के साथ ऐसा ही होता है जिनके पिता प्रभूत से दूर चले जाते हैं चवता अध्याय, सोला से चोबिस कैन और हाबिल में हम दो धाराओं की शुरुवात देखते हैं धार्मिक धारा और आत्मिक धारा कैन निरीश्वर वादी नहीं था, वो बहुत धार्मिक व्यक्ति था वो भर्माने वाले बेबिलोनी धर्म का अग्रद उत्था हाबिल सब ईश्वर ये लोगों का अग्रद उत्था ईशु ने हाबिल का उल्ले एक धर्मी सही व्यक्ति के रूप में किया था मत्ती 23-35, कैन धार्मिक था, जबकि हाबिल आत्मिक था दो पुरुष जो परमेश्वर के साथ साथ चले हमने ऐसे व्यक्तियों के उधारण देखे जो शैतान के साथ चले आदम और कैर अब हम दो पुरुषों के विशय में विचार करेंगे जो परमेश्वर के साथ साथ चले थे हनोक और नूह अध्य पाच में हम ये वाक्याउंश तब वह मर गया आठ बार पड़ते हैं फिर उसी अध्याय के बीज में हम एक ऐसे पुरुष के विशय में पड़ते हैं जो मरा ही नहीं वो हनोक था, वो परमेश्वर के साथ साथ चला और परमेश्वर ने उसे जीवी थी स्वर्ग में उठा लिया मृत्यू के बीच में ये मृत्यू में से जी उठने का चित्र है हनोक एक ऐसा व्यक्ति था जो पुनरुथान की सामर्थ में जिया उसने मृत्यू पर जै पाई और वो स्वर्ग में उठा लिया गया आत्मी मृत्यू के बीच में रह रही एक ऐसी इश्वर्य कलिसिया का चित्र जिसने पुनरुथान की सामर्थ वारा जै पाई और अंद में स्वर्ग में उठा ली गई ये हो सकता है कि हनो उसके जीवन के आरमवी 65 वर्षों में इश्वर से दूर रहने वाला व्यक्ति रहा हो लेकिन 65 वर्ष की उम्र में उसको एक पुत्र हुआ उसने इश्वर्य प्रकाशन द्वारा उसका नाम मतुशेलह रखा मतुशेलह का अर्थ है उसकी मृत्यू पर जल धाराए प्रवाहित होगी ये दर्शाता है कि जब हनो के पुत्र का जन्म हुआ तब परमेश्वर ने उसे एक प्रकाशन दिया परमेश्वर ने हनो को बताया कि जब उसके पुत्र की मृत्य होगी तब संसार का जल प्रले द्वारा न्याय किया जाएगा जल प्रले द्वारा न्याय का ये प्रकाशन नूह से पहले हनोग के पास आया था इसलिए उसने उसका नाम मतूशेलर रखा जब आपका बच्चा होता है तो आपको ये मालूम नहीं होता कि वो कितना जियेगा जब मतुशेलब बीमार होता होगा, तब हनोख शायद ये सोचता होगा कि न्याय का दिन नस्दिक आ गया है एक ऐसे बच्चे के विशय में सोचे, जिसके नाम का ये अर्थ हो, उसकी मृत्यू के समय जल प्रले होगा आप जब भी उसे पुकारेंगे, आपको न्याय का दिन याद आएगा और परमेश्वर के उस न्याय के भैने हनोख को परमेश्वर के साथ साथ चलने वाला और ये समशने वाला बना दिया कि अनन्द की बाते समय के साथ खत्म हो जाने वाली बातों से ज्यादा महत्वपूर्ण है इसी संकट की वजह से हनोग अगले 300 सालों तक परमेश्वर के साथ साथ चलता रहा बाइबल कहती है संसार और उसकी लालसाए मिट्टी जाती है एक युहना, दो, सत्रा अगर हमारा ये विश्वास होगा तो हमें भी हनोग की तरह ये समझ आ जाएगा कि अनन्द की बाते उन बातों से ज्यादा जरूरी है जो समय के साथ खत्म होने वाली है परमेश्वर का मनुष्य को दीरस से सहना इस वास्तविक्ता में नजर आता है कि उसने मतूर शेलर को सब मनुष्यों से ज्यादा लंबे समय तक जीवित रहने दिया 979 साल 979 साल तक जब भी लोगों ने मतूर शेलर का नाम सुना तो उन्हें आने वाले न्याय का संदेश सुनने को मिला लेकिन लोगों ने उस संदेश को अस्विकार कर दिया इस संदेश का प्रचार करने वाला सिर्फ नूह ही नहीं था हनोक ने भी 300 सालों तक इस संदेश का प्रचार किया था और फिर मतूर शेलर ने अपने नाम द्वारा और 679 साल तक इस संदेश का प्रचार किया था नूह भी परमेश्वर के साथ साथ चला और मतूशेला के जीवन के अंतिम 120 वर्षों में उसने भी इस न्याय का प्रचार किया था हनो और मतूशेला को जेल प्रले के विशे में इतने विस्तार से नहीं मालुम था जितना की परमेश्वर ने बाद में नूह पर प्रकट किया था लेकिन वे इतना जानते थे कि मतूशेला की मृत्यू के समय जल की बाड से जुड़ा किसी प्रकार का न्याय होने वाला है यहुदा ने हमें बताया कि हनोग ने अपने समय के सभी भक्ति हिरों के खिलाफ न्याय के होने की नबूवत की थी यहुदा चौदा और पंधरा हनोग एक नबी था और वो परमेश्वर के साथ साथ चलता था हनोग के जन के समय आदम 622 वर्ष का था और वो 930 साल की उम्र में मरा था पाश्वाध्याय 5-23 इस थरा हनोग 308 साल तक आदम के संपर्क में रहा था मैं ये कलपना कर सकता हूँ कि हनोग ने अकसर आदम से उस समय के विशय में पूछा होगा जब आदम स्वयम आदन में परमेश्वर के साथ साथ चलता था और हनोग की स्वयम परमेश्वर के साथ साथ चलने की बड़ी अभिलाशा रही होगी अनो ऐसा पहला व्यक्ती हुआ जिसने ये साबित कर दिखाया अदन से बाहर भी मनुष्य परमेश्वर के साथ साथ चल सकता है पाप के जगत में आ जाने के बाद भी मनुष्य परमेश्वर के साथ साथ चल सकता था मैं अपने जीवन में बहुत से प्रचारों कों से मिला हूँ, लेकिन मुझे ऐसे बहुत कम लोग मिले हैं जो परमेश्वर के साथ साथ चले हैं। लेकिन मेरी युवस्ता में जो थोड़े से ऐसे लोग मुझे मिले, सिर्फ उन्होंने ही मेरे जीवन में ये अभिलाशा जगाई कि मैं स्वयम भी परमेश्वर के साथ साथ चलू। नूह मतूशेल का पोता था और नूह 600 सालों तक मतूशेल के साथ रहा था। उसने मतूशेल से अकसर ये पूशा होगा कि हनो परमेश्वर के साथ साथ कैसे चलता था। नूह के रुधे में भी परमेश्वर के साथ साथ चलने की अभिलाशा पैदा हुई होगी। छे नौ में हम पढ़ते हैं कि नूह भी परमेश्वर के साथ साथ चलता था। जैसे जैसे नूह परमेश्वर के साथ चला, परमेश्वर ने जल प्रले के न्याय में रखे अपने उद्देश को नूह पर प्रकट कर दिया। जो दो लोग पवित्र शास्त्र में परमेश्वर के साथ साथ चले थे, परमेश्वर ने पाप के विरुद न्याय का सत्य उन पर प्रकट किया। और हनोग और नूह ने विश्वास योग्य रहते हुए उस सत्य का प्रचार किया। हालाकि किसी ने उनकी बात नहीं मानी। तब से अब तक परमेश्वर का हर एक सच्चा नभी उसी संदेश का प्रचार करता रहा है। परमेश्वर विश्वासियों और अविश्वासियों के पाप के लिए उनका न्याय करेगा। परमेश्वर के साथ साथ चलने वाले हनोग और नूह ऐसे पहले दो प्रचारक है जिनका पवित्र शास्त्र में उल्ले किया गया है। अगर तब से हर एक प्रचारक ने भी वही किया होता तो परमेश्वर का आनन उरा हो जाता। परमेश्वर ने नूह से जहाज बनाने के लिए कहा और नूह ने पौरन उसे बनाना शुरू कर दिया था। उसने परमेश्वर से ये नहीं पूछा था कि उस पर होने वाला खर्च कौन देगा। अगर उसने पूछा होता तो परमेश्वर ने उसे यही जवाब दिया होता। निश्चित रूप से वो खर्च तुझे ही करना है। क्या आपने कभी परमेश्वर को ये कहते हुए सुना है कि आपको उसके काम का खर्च स्वयम अपनी जेब से करना है। ज्यादा तर मसी सेवक ऐसा सोचते हैं कि अगर वे परमेश्वर का काम करते हैं तो किसी दूसरे को उसका खर्च देना चाहिए। लेकिन नूह ने ऐसा नहीं सोचा। उसने अपनी और अपने परिवार की देखभाल करने के साथ साथ प्रभू की भी सेवा की। जहाज बनाने के लिए धन संसाधन जुटाने के लिए उसे आतेरिक काम करना पड़ा होगा। लेकिन उसने वो सब खुशी से किया। परमेश्वर को आज भी ऐसे लोगों की जरूरत है। जैसा एश्वर ने कहा है कि अंद के दिनों में लोग अगर नूह के दिनों की तरह ही दुश्टता से भरे होगे। तो परमेश्वर को भी अंद के दिनों में बहुत से नूह चाहिए होगे। ऐसे लोग जो प्रेरित पौलूस की तरह अपनी देखभाल खुद कर सके और प्रभू की सेवा करे। लोगों ने नूह से ये सवाल जरूर पूछा होगा कि जानवर जहाज में कैसे आएंगे। नूह जानता था कि वो उसका नहीं परमेश्वर का काम था और परमेश्वर ने अलोग के कृती से जानवरों को जहाज में पहुँचाया। नूह ने सिर्फ वही किया जो उसे करना था जहाज बनाना। उसने बाकि सब कुछ परमेश्वर के हाथ में छोड़ दिया था। हमें भी सिर्फ वही करना चाहिए जो परमेश्वर हमें करने के लिए कहता है। और हमें सारी असंभव बाते परमेश्वर के हाथ में सौब देनी चाहिए। अन्त दहां हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने द्वार बंद कर दिया। साथवा अध्याय सोलाव वचन। नूहने नहीं, परमेश्वर ने जहाज का द्वार बंद किया था। जब परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने का समय खत्म हो जाएगा, तब परमेश्वर उद्धार के द्वार को भी इसी तरह बंद कर देगा। जहाज, मसी और उसकी देह कलीसिया का चित्र है। जहाज में रहना अवश्य ही कश्ट प्रत रहा होगा। वैसे ही जैसे कलीसिया में रहना भी कश्ट प्रत हो जाता है। कलीसिया में हमें ऐसे लोगों के साथ घुलना मिलना पड़ता है जो हमसे भिन्न होते हैं। और अक्सर उन में से कुछ हमें अप्रिय लगते हैं। लेकिन जहाज चाहे बहुत आरामदायक जगह नहीं थी। फिर भी उस समय वह प्रुथवी की एक मात्र सुरक्षित जगह जरूर थी। आज कलीसिया भी ऐसी ही एक जगह है। अगर कलीसिया में ऐसे लोग हैं जिनके साथ रहना मुश्किल है, फिर भी मैं कलीसिया में खुश हूँ। मैं आशा करता हूँ कि आप भी इसमें खुश होगे। यही वज़ा है कि हम लोगों को हमारे साथ आने के लिए आमंत्रित करते हैं। जल प्रलय का जल जब उतर गया, तब नूह ने एक कववे और एक कवुदरी को जहाज में से बहार भेजा। ये देह और आत्मा का चित्र है। कववा लोटकर वापस नहीं आया। उसे मरे हुए मनुष्यों और पशों की लाशे मिल गए थी। और उसके लिए तैयार उस भोज से वो आनंदित हो गया था। इसी तरह वे जो संसार में अपनी देह के भोगविलास के लिए जीते हैं, उन्हें भी ये संसार बड़ा आकरशक लगता है। लेकिन कभुतरी बहुत जल्दी वापस आ गई। ऐसा ही उनके साथ होता है जो आत्मा के अनुसार जीते हैं। वे संसार में कभी संतुष्ट नहीं रहते और हमेशा कलीसिया में परमेश्वर के लोगों की संगती में लोट आते हैं। जहाज में से निकलने के बाद नूहन ने सबसे पहला काम यही किया कि उसने एक वेदी बनाई। जिस पर उसने परमेश्वर के लिए धन्यवाद की बली चड़ाई। परमेश्वर को प्रथम स्थान देने और उसे हमारी आरातना और धन्यवाद के बलीदान चड़ाने का यह एक ऐसा उधारण है जिसका अनूसरण हम सब को करना चाहिए। लेकिन नूह एक सिध्ध व्यक्ति नहीं था। एक दिन वो मदीरा पीकर अपने तंबू में नंगा हो गया। उसके पुत्र हाम ने आकर उसे उस दशा में देखा और उसने जाकर अपने भाईयों को यह बताया। हाम ने क्योंकि अपने पिता का इस तरह अपमान किया, इसलिए वह श्रापित हुआ। शेम और ये पित ने उल्टे चलते हुए जाकर अपने पिता की नगनता को एक चादर से ढाप दिया। इसलिए उन्हें आशिश मिली। इस घटना में हमारे लिए एक जरूरी संदेश है। पवीत्र शास्त्र में ये पहली जगह है जहां पिता का अनादर करने के लिए हम एक पुत्र और उसके वंश को दंडित होता हुआ पाते हैं। जब हम अधिकार का अनादर करते हैं तो परमेश्वर की नजर में ये एक गंभीर मामला होता है। जब आप अपने पिता परमेश्वर के एक जन या परमेश्वर के एक आत्मिक अगुए में कोई कमजोरी देखें। तो अगर आपको श्रापित होने से बचना हैं तो उसके नंगेपन को हाम की तरह दूसरों के सामने उगाडा न करें। शेम और येपेत की तरह बने और उसे धाब दे। प्रेम असंख्य पापों को धाब देता है। एक पत्रस चार आठ नीतिवच्चन दस बारा। नूह ने शेम और येपेत को संगती की आशिश से आशिशित किया। परमेश्वर येपेत को बढ़ाए और वो शेम के तंबूओं में वास करे। 9.27 हमें भी ऐसे लोगों के साथ संगती बनानी चाहिए जो एक दूसरे के साथ रहते और एक दूसरे के पापों को धाबते हैं। सिर्फ ऐसे विश्वासी ही ईशू मसी की कलिसिया का निर्माण कर सकते हैं। आईए हम प्रार्थना करें। है स्वर्गिय पिता, आपका शब, आपका वचन बहुत समुरुद है। हम इसके लापरवाई से पढ़ने से बहुत चुग गय है। मैं प्रार्थना करता हूँ कि हम सभी को भूक लगी हैं कि इस शास्त्रों का अधिक ध्यान से हम अध्यन कर सके। इसमें मौजूद धन को देखने के लिए हमें और अधिक इश्वर्य जीवन के लिए चुनोती देने के लिए है प्रभू सहायता करना, हर एक की मदद करना, इश्व के नाम से आमेन।